चाहे दोस्तों कोई भी फेस्टिवल क्यों ना हो, Taarak Mehta मेकर्स ट्राई करते हैं कि उस फेस्टिवल पर कुछ नया किया जाए और इस बार की दिवाली पर भी कुछ ऐसा ही हमें देखने को मिलने वाला है। अब दोस्तों दिवाली पर सब लोग शॉपिंग करते हैं और हर दिवाली पर ये चीज़ प्रमोट की जाती है कि हम दिवाली हमारे इंडिया में बनी हुई चीज़ों से ही मनाएं ताकि हमारे इंडिया के छोटे व्यापारियों को फ़ायदा मिले और हमारा देश तरक्की करे। ठीक कुछ ऐसा ही इस बार तारक मेहता मेकर्स ने अपकमिंग दिवाली की स्टोरी के बारे में सोचा है। और जिस तरह पिछली स्टोरी में जब टप्पू सेना भिड़े का चेक लेकर बैंक जा रही होती है, रास्ते में चाट पापड़ी खाने के दौरान जिस तरह से म्युनिसिपल ऑफिसर्स के आने की वजह से सब भाग जाते हैं, ठीक वैसे ही इस स्टोरी में देखने को मिलेगा कि दिवाली का सामान बेचने वाले छोटे व्यापारी भागने लगते हैं और फिर गोकुलधाम वाले उनकी हेल्प करते हैं उनका मार्केट गोकुलधाम सोसाइटी में लगाकर। तो यहाँ पर कुछ नया देखने को मिलने वाला है। आपको क्या लगता है गोकुलधाम सोसाइटी में लोग वहाँ से दिवाली की खरीदारी करने आएंगे या नहीं? आप अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।